अपने 84 महाधिवेशन में कॉंग्रेस ने मोधी सरकार के खिलाफ आकरामक रही पार्टी अध्यक्ष राहूल गांधी ने 2019 के चुनाव को महाभारत का युद्ध बताते हुए भाजपा को सत्ता के लिए लड़ने वाले कॉर्व और कॉंग्रेस को सच्च के लिए लड़ने व पांडव बताया, नीरेव मोधी और ललित मोधी का जिक्र करते हुए कहा कि मोधी नाम ब्रश्टाजार का प्रतीक बन गया है, अमिद शाह पर निशाना साधते हुए कहा कि हत्या आरोपी को पार्टी अध्यक्ष बना दिया गया, उन्होंने दावा किया कि 2019 में कॉंग्रे कॉंग्रस ही सता में आएगी, कॉंग्रस ने 84 महाधिवेशन में मोधी पर निजी हमले की नीती को जारी रखी, महाधिवेशन के पहले दिन सोन्या गांधी ने मोधी को ज्रामे बाज बताया था, रवीवार को राहुल ने मोधी शाप्त का मतलब ही क्रोनी केपिलिजम, का नाम भी भष्टाजार से जोड़ा कांग्रेस पत्रिकाओं में, सूट बूट, लुट की छूट, शीर्शक कैप्शन में, ओट ओफ लीवेशन में कई पत्रिकाओं भी बाटी, जो मोधी पर सीधे हमलों से भरी थी, ऐसी ही एक पत्रिकार का शीर्शक है, सूट बूट, पहले पेज़ पर एक कार्टून में विजय मालिया हवाई जहाज से भागते दिख रहे हैं, कैप्शन में आर्ट ओफ लीविंग लिखा है, स्कैम शप्त के नीचे लेलित मोधी, नीरव मोधी और नरेंदर मोधी की तस्वीर है, प्रफाल डील को लेकर भी नरेंदर मोधी का कार्टून बनाया गया है.